हेलो नवसकार मित्रों आपका स्वागत है हमारे चैनल भरतिन नौलिश में आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देने जा रहा है सुबह सुबह आपको अगर विद्वा दिखाई दे जाई ती है तो ये सुब संकेत होता है या सुब संकेत होता है और इसका आपके जीवन पर क्या प्रवाव पड़ता है और आपका पूरा दिन कैसे भी दने वाला है तो चलिए जानकारी आपको हम देते हैं अगर हम बास्तो सास्त की बात मानें तो विद्वा का दिखाई देना अच्छा नहीं माना जाता है ऐसा माना जाता है हमारे समाज में कि बिद्वा इस्तरी का जीवन होता है वो काफी संगर स्पून होता है क्योंकि बिद्वा इस्तरी का कोई सहरा नहीं होता है इसके अलावा इस्तरी के बारे में कहा जाता है कि ये दुर्भा के किमारी होती है इनके कुछ पुराने पाप होते हैं जिसकी वज़े से ये विद्वा का जीवन यापन करती है मैं यह बात कर लेते हैं अगर सोबह सोबह आपको विद्वा दिखाई दे जाती है तो आपको क्या करना चाहिए तो मैं आपको बता दूँ अगर आपको सोबह सोबह बिद्वा दिखाई दे जाए ती है तो मैं आपको बता दूँ कभी भी उससे अपका सब्द बिल्कुल मत बोलिएगा अगर हो सके तो आप उसके चान बंदना करके उसका आसीरवात जरूर प्राप्त करें ऐसा माना जाता है कि बिद्वा का अगर आप सोबह सोबह आसीरवात प्राप्त करते हैं तो ये बेहदी बढ़िया संकेत होता है कि आने वाले दिनों में या आज के दिन आप कोई भी कारे करेंगे तो उसमें आपको सब्दा मिल सकती है बहिएं बात कर लेते हैं अगर आपको सोबह सोबह बिद्वा दिखाई दे जाती है और बिद्वा आपको उल्टी सीधी या गाली देती है या आप बिद्वा को परेसान करते हैं इसलिए हमारे समाज में कहा जाता है कि बिद्वा की कभी भी हायर नहीं लेनी चाहिए इसलिए अगर आपको सुबह सुबह बिद्वा दिखाई दे तो कभी भी उससे गलत मत भुलिएगा और सदे उससे प्रेम बस बात करिएगा इससे आपके जीवन में काफी अच्छा सकारातमाग प्रुभाव देखने को मिल सकता है इसके अलावा बिद्वा की अगर आप बद्वा लेते हैं तो आपके जीवन में काफी जादा आपको परिष्टितियों के अनुसार, मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है बास तो सास्त के अनसार सुवह सुवह अगर विद्वा हस्मुक रूप में दिखाई देती है तो इसका अपको जीब मतलब होता है कि आपके जीतने भी कार्य हैं जो भी आज आप करेंगे उसमें आपको सपलता मिलेगी बहिंगर विद्वा उदास दिखाई दे तो ये असुब संकेत माना जाता है इसका मतलब होता है कि आपके कार्य में बिगन उत्पन हो सकता है जिसके आपको थोड़ा साबदार रहने की जरूरत है